हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर भुवनेश्वर सुथार, मांगीलाल बागड़ी, राजकीय महाविद्यालय नोखा से। हम अध्ययन कर रहे थे क्वांटम यांत्रिकी के मूल सिद्धांतों के बारे में। उसी संदर्भ में आज का हमारा टॉपिक है Frank-Hurtz प्रयोग एवं विविक्त ऊर्जा अवस्थाएँ। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। कई बार एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा गया है कि Frank-Hurtz प्रयोग के बारे में व्याख्या कीजिए, उसके निष्कर्षों को बताइए, या किसी भी परमाणु में ऊर्जा स्तर जो ऊर्जा अवस्थाएँ जो होती है वह विविक्त होती हैं, इसकी पुष्टि करने वाले प्रयोग की व्याख्या कीजिए। तो 1914 में फ्रैंक और हर्ट्ज ने प्रयोग द्वारा यह ज्ञात किया कि एक परमाणु में उपस्थित ऊर्जा अवस्थाएँ विविक्त होती हैं, डिस्क्रिएट होती हैं। Frank-Hurtz प्रयोग का जो प्रायोगिक प्रारूप है वह चित्रानुसार है, जिसमें एक कैथोड सी से तापायनिक उत्सर्जन के द्वारा इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं। यह एक कैथोड है और तापायनिक उत्सर्जन के लिए उसके पीछे एक फिलामेंट लगा होता है जो हीट उत्पन्न करता है और तापायनिक उत्सर्जन के कारण इसकी सतह से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं। इसके सामने एक ग्रिड तार जी होता है जो कैथोड के सापेक्ष धनात्मक वोल्ट, पॉजिटिव वोल्टेज पे रखा जाता है, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन इसकी ओर त्वरित गति करते हैं। ग्रिड पर पहुँचने पर इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा होगी वह लगाए गए पोटेंशियल के कारण हम इस पे V1 potential apply करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा जो होती है हाफ एम वी स्क्वायर, इसका मान E इंटू we one के तुल्य होता है। यानी कैथोड और एनोड के बीच में लगाई गई जो पोटेंशियल एनर्जी है वह इलेक्ट्रॉन को मिल जाती है गतिज ऊर्जा के रूप में और इसकी गतिज ऊर्जा हाफ एम वी स्क्वायर हो जाती है। इस गतिज ऊर्जा के कारण अधिकांश इलेक्ट्रॉन ग्रिड को पार कर प्लेट P1 पर संग्रहित हो जाते हैं, कलेक्ट हो जाते हैं। जबकि हम यहां देख रहे हैं कि P1 जो है, P जो प्लेट है वह ग्रिड के सापेक्ष ऋणात्मक वोल्टता पर है, जिसके कारण इसके वोल्टेज में कुछ कमी आती है और इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, मंदन होगा। संग्राहक वोल्ट प्लेट जो है विभव के ग्रिड के सापेक्ष कुछ कम वोल्टता पर रखा जाता है और इसकी वोल्टता V2 equal to जो है वह V1 minus delta V, delta V एक नेगेटिव पोटेंशियल हमने अप्लाई किया हुआ है यहाँ पे, V2 का मान V1 के कंपैरिजन में कम होता है और इसका जो मान है वो 0.5 वोल्ट के आसपास रखा जाता है। इस मंदक विभव के कारण P पर पहुँचने वाले इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा में कुछ कमी आ जाती है, लेकिन चूँकि इलेक्ट्रॉन है वह उच्च गतिज ऊर्जा के साथ गति कर रहा था और तो इलेक्ट्रॉन त्वरित गति के कारण प्लेट P पर कलेक्ट हो जाता है, इसलिए कलेक्टर प्लेट या संग्राहक प्लेट P कहा जाता है। Frank-Hurtz प्रयोग में ट्यूब जो हमने लिए ग्लास की ट्यूब, उसमें पारे की वाष्प मरकरी वेपर का उपयोग किया जाता है। कैथोड सी से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन ग्रिड जी की ओर त्वरित गति करते हैं और रास्ते में कई मरकरी के परमाणु से टकराते हैं। चूँकि मरकरी परमाणु का द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान की तुलना में बहुत अधिक होता है, तो सामान्यतः टक्कर क्या होती है, प्रत्यास्थ टक्कर होती है, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता। परंतु ग्रिड जी के आसपास पहुँचते पहुँचते इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा है वो अप्लाइड वोल्टेज के कारण ई वी वन के तुल्य हो जाती है और अधिक वोल्टता के कारण टक्कर अप्रत्यास्थ होती है और अप्रत्यास्थ टक्कर के फलस्वरूप इलेक्ट्रॉन अपनी संपूर्ण ऊर्जा मरकरी परमाणु को देता है और ऊर्जा का मान सफिशिएंट होने पर मरकरी परमाणु जो है मूल ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में गति करता है और ऊर्जा अंतराल जो है वह ई के तुल्य होता है। तो इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा है उसमें इस एनर्जी लेवल के बराबर ई ऊर्जा के बराबर कमी आती है। तो इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा है अब half M V square equal to E minus V one, जो कैथोड और ग्रिड वोल्टेज के बीच में अप्लाइड वोल्टेज के कारण जो स्थिति ऊर्जा जो हम प्रदान कर रहे हैं उसके कारण वृद्धि हो रही है और टक्कर में जो ऊर्जा का लॉस कर रहा है वो हमने माइनस कर दिया। तो अब हमारे पास गतिज ऊर्जा इलेक्ट्रॉन के पास बची half M V one square equal to E V one equal minus capital E. अब यदि स्पेशल केस में V1 के मान को इस प्रकार से एडजस्ट किया जाए कि ई वी वन का मान कैपिटल ई के तुल्य हो या ई से थोड़ा सा अधिक हो, तब ग्रिड को तो यदि स्पेशल केस में ई वी वन का मान ई कैपिटल ई के बराबर या थोड़ा सा अधिक हो जाए, तब ग्रिड जी को पार करने वाले इलेक्ट्रॉन का जो मंदन वोल्टेज है डेल्टा we के कारण इलेक्ट्रॉन जो है वह संग्राहक प्लेट पी पर नहीं पहुँच पाएगा, जिसके कारण आई में बहुत तेजी से कमी आ जाएगी।
तो इस प्रयोग में कैथोड और ग्रिड के बीच विभवांतर V1 का मान शून्य से अगर बढ़ाया जाता है और अमीटर में प्रवाहित होने वाली धारा I के मान के साथ एक ग्राफ प्लॉट किया जाए तो ग्राफ जो है वह चित्रानुसार मिलता है, जिसमें एक particular voltage V1 equal to 4.9 V 4.9 volt पर एक पीक मिलती है। इसके पश्चात धारा में बहुत तेज़ी से कमी आती है, ठीक है, आई में बहुत तेज़ी से कमी आती है, यानी V1 equal to four point nine volt पर धारा क्या होती है, एकदम मैक्सिमम, और उसके तुरंत बाद तेज़ी से गिरावट आती है, जिसके कारण कारण यह होता है कि मरकरी परमाणु जो है उसके मूल ऊर्जा स्तर और प्रथम ऊर्जा स्तर के मध्य जो अंतराल है E equal to 4.9 electron volt के तुल्य होता है। जब तक इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा 4.9 इलेक्ट्रॉन से कम रहती है तो इलेक्ट्रॉन और मरकरी परमाणु को उत्तेजित नहीं कर पाता और टक्कर पूर्णतः प्रत्यास्थ होती है। परंतु जैसे ही इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा 4.9 या उससे ज़्यादा होती है तो इलेक्ट्रॉन मरकरी परमाणु के साथ अप्रत्यास्थ टक्कर करता है और अपनी संपूर्ण ऊर्जा मरकरी परमाणु को दे देता है, जिससे मरकरी परमाणु मूल ऊर्जा स्तर से प्रथम ऊर्जा अवस्था में पहुँच जाता है, जिसके कारण ग्रिड जी के पास पहुँचते ही इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है, गतिज ऊर्जा है, उसमें कमी आती है और इस गतिज ऊर्जा में कमी के कारण यह मंदन विभव के प्रभाव में संग्राहक प्लेट पी तक नहीं पहुँच पाता उस और जिससे धारा आई के मान में तेजी से गिरावट आती है। तो ये हमने देखा, यदि वी वी वन के मान में और वृद्धि की जाए, वी वन के मान में अगर और वृद्धि की जाए तो हम ग्राफ से देख सकते हैं हमें एक पीक और मिलती है, वह पीक मिलती है eight point nine point eight volt पर, यानी four point nine into two equal to nine point eight volt पर हमें अगेन दूसरी पीक मिलती है और उसके बाद भी आई के मान में पुनः गिरावट प्राप्त होती है। ऐसा इसलिए कि इलेक्ट्रॉन जैसे ही त्वरित गति करता है 9.1 वोल्ट पे, तो जैसे ही उसको 4.9 वोल्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा प्राप्त होती है, वह किसी मरकरी परमाणु से टक्कर कर अपनी संपूर्ण ऊर्जा मरकरी परमाणु को स्थानांतरित कर देता है और इसके पश्चात वहाँ से ग्रिड की ओर गति करते हुए आधे रास्ते में पुनः 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा प्राप्त करेगा और किसी अन्य मरकरी परमाणु को उत्तेजित कर खुद अपनी गतिज ऊर्जा अप्रत्यास्थ टक्कर के थ्रू खो देता है। अब जैसे ही ग्रिड के पास पहुँचता है तो डेल्टा वी जो विभव, मंदन विभव है उसके कारण वह प्लेट पी तक नहीं पहुँच पाता, जिससे धारा में तेजी से गिरावट आती है। तो नाइन, नाइन पॉइंट एट वोल्ट पर पुनः हमें एक डिप या एक मिनिमा मिलता है। अब यदि हम एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट के संगत तरंग संख्या को देखें, तरंग संख्या का फॉर्मूला हमें पता है वन अपॉन लैम्डा या न्यू अपॉन सी होता है। इसको एच से ऊपर नीचे गुणा कर दिया तो H nu upon H C one electron volt divided by H C का मान जो होता है वो बारह पॉइंट चालीस electron volt N M nanometre के करीब होता है और सेंटीमीटर इनवर्स में इसका मान जो होता है अस्सी पैंसठ सेंटीमीटर इनवर्स के तुल्य होता है। यदि Frank-Hurtz प्रयोग की व्याख्या की जाए तो मरकरी परमाणु की प्रथम उत्तेजित अवस्था के संगत जो स्पेक्ट्रमी रेखा है उसकी तरंग संख्या ज्ञात की जाए तो 4.9 को अस्सी पैंसठ से गुणा कर दिया जाए तो हमें लगभग मिलता है three nine five one eight centimetre inverse. और Frank-Hurtz प्रयोग में पारे की जो वाष्प है इसका हमने उपयोग किया और पारे का जो स्पेक्ट्रम है उसका अध्ययन करें तो हमें सेम तरंग संख्या प्राप्त होती है। इससे यह सिद्ध होता है कि Frank-Hurtz प्रयोग से और इसके स्पेक्ट्रम से समान रिजल्ट्स प्राप्त होते हैं। अतः मरकरी परमाणु के मूल ऊर्जा स्तर से 4.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊपर प्रथम उत्तेजित अवस्था होती है। यह मरकरी परमाणु के ऊर्जा स्तर के विविक्त होने का प्रमाण है। Frank-Hurtz प्रयोग को अन्य गैसों या वाष्प के लिए इसको रिपीट किया गया और विभिन्न केसों में हमें सेम रिजल्ट्स प्राप्त हुए, यानी हमें प्रथम उत्तेजित अवस्था के संगत पहली पीक मिलेगी और उसकी डबल वैल्यूज पे दूसरा पीक मिलेगा। तो इस प्रकार के रिजल्ट्स यह शो करते हैं कि जो ऊर्जा स्तर होते हैं किसी भी परमाणु में, वह विविक्त ऊर्जा स्तर होते हैं। और यह ग्राफ जो है वह हाइड्रोजन एटम के लिए प्लॉट किया गया। हाइड्रोजन एटम में ग्राउंड स्टेट और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के बीच का जो गैप होता है वो दस पॉइंट दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के तुल्य होता है। अर्थात पहली पीक हमें मिलती है दस पॉइंट दो वोल्ट पे और दूसरी पीक मिलेगी बीस पॉइंट चार वोल्ट पे। धन्यवाद। Thank you.